हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं झारखंड की आज की 25 मुख्य बड़ी खबरों को। हेमंत सरकार में मंत्री बनी बेबी देवी, पति के अधूरे सपने को पूरा करने का दिलाया भरोसा। दिवंगत जगरनाथ महतो की पत्नी बेबी देवी ने सोमवार को राजभवन में शपथ ली। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। इसके साथ ही बेबी देवी हेमंत सरकार में ग्यारहवीं मंत्री बन गई। शपथ ग्रहण समारोह में मुख्यमंत्री hemant soren समेत कई मंत्री और गण्यमान्य लोग उपस्थित थे। शपथ ग्रहण समारोह के बाद राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने बेबी देवी को पुष्पगुच्छ देते हुए बधाई दी। साथ ही झारखंड के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका की कामना की। इस पर मंत्री बनी बेबी देवी ने राज्य के विकास में हमेशा सहयोग देने की बात कही। शपथ ग्रहण के बाद मुख्यमंत्री hemant soren ने झारखंड की नई मंत्री बनी बेबी देवी को पुष्पगुच्छ देकर बधाई एवं शुभकामनाएं दी। इस मौके पर सीएम ने आशा व्यक्त किया है कि दिवंगत जगरनाथ दा की तरह ही बेबी देवी राज्य के विकास में अहम भूमिका निभाएंगी। इधर शपथ ग्रहण के बाद मंत्री बेबी देवी ने कहा कि मुझे जो नई जिम्मेवारी मिली है उस पर खरा उतरने की हर संभव कोशिश होगी। कहा कि कभी भी डुमरी की जनता के साथ साथ राज्य के लोगों को निराशा हाथ नहीं लगेगी। कहा कि उनकी प्राथमिकता पति के अधूरे सपनों को पूरा करना है। चार जुलाई को तेज बारिश का अनुमान, रांची समेत चतरा जिलों में येलो अलर्ट जारी, रहे सावधान। झारखंड में आज चार जुलाई से छह जुलाई के बीच कई स्थानों पर तेज वर्षा होने की संभावना है। मौसम विभाग ने आने वाले दो दिनों के लिए रांची समेत राज्य के सत्रह जिलों में वज्रपात को लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। पाकुड़, साहिबगंज, बोकारो, चतरा, देवघर, दुमका, पूर्वी सिंहभूम, गढ़वा, गोड्डा, गुमला, हजारीबाग, लातेहार, लोहरदगा, पलामू, रामगढ़, सिमडेगा और रांची जिले के लिए अलर्ट जारी किया गया है। विभाग ने वज्रपात की चेतावनी वाले जिले के लोगों से मौसम साफ होने तक सजग और सतर्क रहने की सलाह दी है। मौसम विभाग की रिपोर्ट के अनुसार साउथ वेस्ट मानसून ने सामान्य से छह दिन पहले यानी दो जुलाई को ही पूरे देश को कवर कर लिया है, जो हमेशा आठ जुलाई को होता था। मौसम विभाग के अनुसार पिछले चौबीस घंटे में राज्य के अलग अलग इलाके में गरज के साथ हल्के से मध्यम दर्जे की वर्षा रिकॉर्ड की गई है। सबसे अधिक वर्षा छियालीस दशमलव दो मिलीमीटर गोड्डा के पथरगामा में रिकॉर्ड किया गया है। अधिकतम तापमान की बात की जाए तो चाईबासा जिले में अड़तीस डिग्री सेल्सियस रहा, जबकि न्यूनतम तापमान रांची में चौबीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। शिक्षा विभाग मुख्यमंत्री ने अपने पास रखा, बेबी देवी बनी उत्पाद मंत्री। स्वर्गीय जगरनाथ महतो की पत्नी बेबी देवी ने राजभवन में मंत्री पद की शपथ ली। राजभवन में सोमवार को राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने बेबी देवी को शपथ दिलाई। मंत्री पद की शपथ लेने के बाद से ही यह चर्चा शुरू हो गई कि आखिर बेबी देवी को कौन सा विभाग मिलेगा। शपथ लेने के थोड़ी ही देर बाद बेबी देवी उत्पाद भवन पहुंच गई। विभाग पहुंचकर बेबी देवी ने उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग का पदभार ग्रहण किया। उसके बाद भी यह चर्चा जारी रही कि आखिर शिक्षा विभाग बेबी देवी को मिलेगा या फिर नहीं। चर्चा के बीच सोमवार शाम तक मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग की तरफ से अधिसूचना जारी कर दी गई। जारी अधिसूचना के अनुसार पूर्व में आवंटित विभागों के अतिरिक्त स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के पास होगा। साथ ही उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग की मंत्री बेबी देवी होंगी। झारखंड बिहार की सीमा पर श्रावणी मेले का हुआ उद्घाटन। मंत्री बादल ने कहा, श्रद्धालुओं की सुविधा का रखेंगे ख्याल। झारखंड के देवघर और बिहार के बांका जिला की सीमा पर स्थित दुम्मा में विश्व प्रसिद्ध श्रावणी मेले का उद्घाटन सूबे के मंत्री बादल पत्रलेख ने किया। इसके साथ ही दो महीने के लिए बाबा वैद्यनाथ मंदिर में वीआईपी, वीवीआईपी और आउट ऑफ टर्न दर्शन पर पूरी तरह से रोक लग गई है। चार जुलाई यानी आज मंगलवार से श्रावण मास शुरू हो रहा है। श्रावण मास में भारत के कोने कोने से श्रद्धालु बाबा भोलेनाथ का जलाभिषेक करने के लिए देवघर आते हैं। सोमवार को झारखंड की सीमा में दुम्मा कांवरिया पथ पर श्रावणी मेले का विधि विधान पूर्वक शुभारंभ कराने के लिए ग्यारह वैदिक पुरोहितों द्वारा बाबा जो है वैद्यनाथ की पूजा के साथ विश्व प्रसिद्ध श्रावणी मेला 2023 का शुभारंभ कराया गया। झारखंड के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग के मंत्री बादल पत्रलेख ने मेले का उद्घाटन करने के बाद कहा है कि श्रावण मास में देवघर एवं बासुकीनाथ आने वाले श्रद्धालुओं का विशेष ध्यान रखा जाएगा। सीएम हेमंत सोरेन ने जरमुंडी ग्रिड सब स्टेशन का किया उद्घाटन। बोले, दुमका व देवघर में नहीं होगी बिजली की किल्लत। सीएम हेमंत सोरेन ने कहा है कि झारखंड के एक एक उपभोक्ता परिवार तक निर्बाध एवं गुणात्मक बिजली आपूर्ति सुनिश्चित करने की दिशा में सरकार कृत संकल्पित है। इसी कड़ी में सोमवार को एक सौ बत्तीस तैंतीस के बी ग्रिड सब स्टेशन जरमुंडी एवं संबंधित द्विपक्ष लीलो संचरण लाइन का ऊर्जान्वयन किया गया। इस ग्रिड सब स्टेशन के उद्घाटन होने से दुमका एवं देवघर जिले के विभिन्न क्षेत्रों जैसे बासुकीनाथ तीर्थ स्थल, तालझारी, घोरमारा, जरमुंडी, सोनाराय, थाड़ी आदि में बिजली की समस्या से लोगों को निजात मिल सकेगा। आने वाले समय में यह ग्रिड सब स्टेशन अलग अलग ग्रिडों से भी जुड़ेगा। बिजली की महत्ता से आज कोई भी अपरिचित नहीं है। बिना बिजली के विकास की कल्पना नहीं की जा सकती है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि दुमका एवं देवघर जिले में बिजली की जो कमी आ रही थी, अब वहां निर्बाध बिजली सप्लाई की जा सकेगी। रांची के पहाड़ी मंदिर में गंगा आरती, श्रद्धालुओं की उमड़ी भीड़। गुरु पूर्णिमा के मौके पर रांची के पहाड़ी मंदिर में गंगा आरती की गई। बनारस की तर्ज पर आयोजित इस आरती में शामिल होने काफी संख्या में श्रद्धालु उपस्थित थे। झारखंड बंद के पूर्व संध्या पर चौक बाजार में निकाला मसाल जुलूस। ओलचिकी हुल बैसी संथाल छात्र संगठन और माझी पारगाना महल के सदस्यों ने झारखंड बंद के पूर्व संध्या पर सोमवार की शाम मसाल जुलूस निकाला। इस दौरान लोगों से आह्वान किया गया कि बंद को सफल बनाने में सभी सार्थक सहयोग करें। मसाल जुलूस चांडिल बाजार में राष्ट्रीय राजमार्ग बत्तीस पर नारेबाजी करते हुए गुजरा। इस अवसर पर छात्र नेता सुदाम हेम्ब्रम ने कहा कि संथाली को राज्य का प्रथम राज्य भाषा का दर्जा देने, संथाली अकादमी खोलने, संथाली भाषा के शिक्षकों का बहाली करने और ओलचिकी लिपि में पुस्तकों का प्रकाशन कर प्राथमिक स्तर से स्नातकोत्तर तक पठन पाठन शुरू करने आदि मांगों के समर्थन में झारखंड बंद का आह्वान किया गया है। इस अवसर पर गोपाल मार्डी, लखन मुर्मू, गोपाल टुड्डू, नरेश हाजा, अक्षय हेम्ब्रम, सुमित टुड्डू, फागुन मार्डी समेत बड़ी संख्या में छात्र उपस्थित थे।
ओलचिकी हुल बैसी के झारखंड बंद का भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा ने किया समर्थन। ओलचिकी हुल बैसी के झारखंड सरकार के खिलाफ बंदी का भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा राष्ट्रीय कार्य समिति रमेश हांसदा ने समर्थन किया है। बता दें कि मंगलवार को यानी आज आदिवासी सुरक्षा परिषद द्वारा सरकार के खिलाफ बंद बुलाई गई है। बंद के समर्थन करने की घोषणा की जानकारी परिषद के अध्यक्ष रमेश हांसदा ने बयान जारी कर दी है। बता दें कि राज्य सरकार ओलचिकी लिपि को मान्यता न देकर देवनागरी में प्राथमिक स्तर की पुस्तक छाप रही है। परिषद ने सरकार से बहुत अनुरोध किया, इसके बावजूद हेमंत सोरेन सरकार नहीं माने। रमेश हांसदा ने कहा कि रघुवर दास की सरकार ने ओलचिकी को मान्यता दी थी और टीचर की बहाली भी शुरू की थी, लेकिन हेमंत सोरेन ने मुख्यमंत्री बनते ही सब बंद कर दिया। उन्होंने बंदी में सभी समर्थकों को बढ़ चढ़कर भाग लेने का अनुरोध किया है। आज 4 जुलाई से बाबा मंदिर में बदली व्यवस्था, भोलेनाथ पर अर्घा से होगा जलाभिषेक। विश्व प्रसिद्ध श्रावणी मेला मंगलवार यानी आज 4 जुलाई 2023 से शुरू हो गया है। इसके साथ ही पूरे मेले तक बाबा मंदिर में सरकारी व्यवस्था बदल गई है। कांवरियों को सुलभ जलार्पण कराने के उद्देश्य से बाबा मंदिर में अर्घा के माध्यम से जलार्पण कराया जाएगा। वहीं मंदिर अब हर दिन मेले के दौरान सुबह तीन बज के पाँच मिनट पर खुलेगा। पट खुलते ही पंद्रह मिनट तक कांचा जल पूजा तथा उसके बाद करीब 40 मिनट तक सरकारी पूजा होगी। इसके बाद सुबह तीन बज के पैंतालीस मिनट से आम कांवरियों के लिए अर्घा के माध्यम से जलार्पण प्रारंभ हो जाएगा। वहीं सुबह छह बजे शीघ्र दर्शनम का गेट खोला जाएगा। जूनियर महिला हॉकी टीम झारखंड ने राजस्थान को नौ जीरो से मात देकर क्वार्टर फाइनल में बनाई जगह। झारखंड की जूनियर महिला हॉकी टीम ने राजस्थान को नौ जीरो से हराया। तेरहवीं हॉकी इंडिया जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप 2023 का आयोजन राउरकेला, ओडिशा में हुआ। 27 जून से 7 जुलाई 2023 तक खेले जा रहे तेरहवीं हॉकी इंडिया जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप में झारखंड टीम ने सोमवार को अपने तीसरे मैच में हॉकी राजस्थान को नौ जीरो से पराजित कर क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई किया। सोमवार के मैच में झारखंड टीम की ओर से निक्की कुल्लू और बिनिमा धान ने दो दो गोल तथा निशा मिंज, पिंकी कुमारी, बालो होरो, रजनी केरकेट्टा और प्रमोदनी लकड़ा ने एक एक गोल दागे। इस मैच में झारखंड के निक्की कुल्लू को प्लेयर ऑफ द मैच का पुरस्कार देकर सम्मानित किया गया। जरमुंडी के नए एसडीपीओ बने अमोद नारायण सिंह, अधिसूचना जारी। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो रांची के पुलिस उपाधीक्षक अमोद नारायण सिंह का तबादला हो गया है। उन्हें स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक दुमका स्थित जरमुंडी के अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी बनाया गया है। इस संबंध में गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने अधिसूचना जारी की है। आईपीएस प्रिया दुबे को मिला प्रमोशन, बनी अपर पुलिस महानिदेशक। पुलिस महानिरीक्षक प्रशिक्षण के पद पर पदस्थापित प्रिया दुबे को अपर पुलिस महानिदेशक एडिशनल डीजीपी कोटी में प्रोन्नति देते हुए अगले आदेश तक अपर पुलिस महानिदेशक प्रशिक्षण एवं आधुनिकीकरण के पद पर पदस्थापित किया गया है। इस संबंध में महानिदेशक एवं पुलिस महानिरीक्षक के ऑफिस से आदेश जारी हुआ है।
चोरी का आरोप, ग्रामीणों ने दो नाबालिगों को रस्सी से बांधा, सिर मुंडकर पहनाई जूते की माला, पुलिस ने कराया मुक्त। झारखंड के साहिबगंज जिले में चोरी से नाराज ग्रामीणों ने दो नाबालिगों को रस्सी से बांधकर न सिर्फ उनका सिर मुंड दिया, बल्कि जूते चप्पल की माला पहनाकर उन्हें बारिश के गंदे पानी में बैठने पर मजबूर किया। इन दोनों नाबालिगों पर एक महिला के घर से पैसे चुराने का आरोप है। पुलिस सूचना मिलते ही पहुंची और ग्रामीणों के चंगुल से मुक्त कराया। राजमहल थाना क्षेत्र में चोरी के आरोप में दो नाबालिगों के हाथों को रस्सी से बांधकर व उनका सिर मुंडकर जूते चप्पल की माला पहनाई। इतना ही नहीं, आक्रोशित ग्रामीणों ने उन्हें बारिश के गंदे पानी में बैठाए रखा। जानकारी के अनुसार शनिवार की रात उस गांव की एक महिला के घर से चार हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए की चोरी हो गई थी। इसकी छानबीन करने के बाद पता चला कि उसी के घर पर आना जाना करने वाले दो नाबालिगों ने चोरी की घटना को अंजाम दिया है। इसके बाद उन नाबालिगों से पूछताछ करने पर उन्होंने अपना गुनाह कबूल लिया। इसके बाद गांव के ही कुछ लोगों ने दोनों नाबालिगों का हाथ बांधकर व उनका सिर मुंडकर जूते चप्पल की माला पहना दी। इसके बाद बारिश के गंदे पानी में बैठा दिया। इस दौरान ग्रामीणों की भीड़ जुटी थी। इधर जैसे ही पुलिस को घटना की जानकारी मिली, राजमहल पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और दोनों नाबालिगों को अपने साथ राजमहल थाना ले गई। गिरिडीह में नदी के तेज बहाव में बहे दूसरे युवक का भी मिला शव। नदी के तेज बहाव में बहे दूसरे युवक मनीष का शव मेट्रोस घाट के समीप मिला। बता दें कि बरगंडा पुल के समीप तीन युवक नदी के तेज बहाव में बह गए थे। इस हादसे में जहां शंकर सकुशल बाहर निकल गया, वहीं आनंद का शव जो है अर्गा घाट पुल के समीप और मनीष का शव मेट्रोस घाट के समीप से बरामद किया गया है। पलामू में नक्सलियों द्वारा लगाए गए केन बम बरामद, डिस्फ्यूज करने के लिए आ रही टीम। पलामू में पुलिस ने नक्सलियों द्वारा लगाए गए केन बम को बरामद किया है। पलामू के छतरपुर थाना क्षेत्र के देवगन मोड़ से पेड़ के नीचे छिपाकर बम रखे गए थे। एएसपी अभियान ऋषभ गर्ग ने बताया कि जिस रास्ते पुलिस आने जाने के लिए इस्तेमाल करती थी, उसी रास्ते में बम मिला है। बम को डिस्फ्यूज करने के लिए जगुयार का बम निरोधक दस्ता छतरपुर रवाना हुई है। सूत्रों के अनुसार बम काफी शक्तिशाली है। फिलहाल एहतियात के तौर पर उधर से गुजरने वाले रास्तों को बंद कर दिया गया है। पूर्व विधायक चंद्रिका मेहता कांग्रेस में शामिल, पार्टी ने शुरू किया आ अब लौट चले अभियान। पूर्व विधायक चंद्रिका मेहता सोमवार को आयोजित एक भव्य कार्यक्रम में कांग्रेस में शामिल हो गए। प्रदेश कांग्रेस कमेटी के तत्वाधान में आयोजित कार्यक्रम आ अब लौट चले के तहत गिरिडीह जिला में जमुआ विधानसभा के पूर्व विधायक चंद्रिका मेहता ने सैकड़ों समर्थकों के साथ भव्य कार्यक्रम में कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण की। प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने मेहता का माला पहनाकर स्वागत किया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि भारत जोड़ो यात्रा का यह परिणाम है कि युवा हो या बुजुर्ग, महिला हो या किसान, सभी का रुझान कांग्रेस के प्रति बढ़ा है। अब राज्य की जनता समझ चुकी है कि कांग्रेस के नेतृत्व में ही देश का संविधान और लोकतंत्र बच सकता है।
देवघर में स्कॉर्पियो और बाइक की टक्कर में दो की मौत, मौके पर पहुंचे कृषि मंत्री। देवघर जिले के मोहनपुर प्रखंड स्थित चोपा मोड़ के पास स्कॉर्पियो और बाइक में आमने सामने टक्कर हो गई। इस घटना में दो लोग की ऑन द स्पॉट मौत हो गई। दोनों मृतक मोहनपुर प्रखंड के मोरने गांव के रहने वाले थे। इधर घटनास्थल पर स्कॉर्पियो चालक और उसमें सवार अन्य लोग गाड़ी छोड़कर भाग गए। घटना के बाद आक्रोशित लोगों ने सड़क जाम कर दिया। इधर बासुकीनाथ जाने के क्रम में कृषि मंत्री बादल पत्रलेख मौके पर पहुंचे। आईएएस छवि रंजन को जमानत के लिए अभी करना होगा इंतजार, अदालत ने ईडी से मांगा जवाब। सेना जमीन घोटाले में निलंबित आईएएस छवि रंजन को अभी जमानत के लिए और इंतजार करना पड़ेगा। उनकी जमानत याचिका पर सोमवार को रांची एमपी एमएलए कोर्ट में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने ईडी को जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। वहीं अब मामले की अगली सुनवाई 10 जुलाई को होगी। आपको बता दें कि प्रवर्तन निदेशालय ने 12 जून को छवि रंजन सहित कुल 10 आरोपियों के विरुद्ध चार्जशीट दाखिल की थी, जिसमें छवि रंजन सहित अमित अग्रवाल, दिलीप घोष, प्रदीप बागची, अफसर अली, इम्तियाज अहमद, तल्हा खान, भानु प्रताप प्रसाद व सद्दाम हुसैन के विरुद्ध मुकदमा चलाए जाएंगे। फादर स्टेन स्वामी शहादत दिवस 5 जुलाई को राजभवन के समक्ष होगी श्रद्धांजलि सभा। झारखंड में मनेगा संकल्प दिवस। मानवाधिकार कार्यकर्ता फादर स्टेन स्वामी के शहादत दिवस पर 5 जुलाई को राजभवन के समक्ष श्रद्धांजलि सभा आयोजित की जाएगी। फादर स्टेन स्वामी के शहादत दिवस को राज्य भर में संकल्प दिवस के रूप में मनाया जाएगा। शहादत दिवस पर राजभवन के समक्ष श्रद्धांजलि व संकल्प सभा के साथ साथ जिलों में भी कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे और जंगल जमीन व जनाधिकार आंदोलन के अगुवा स्टेन स्वामी को याद किया जाएगा। रांची के महेंद्र सिंह भवन स्थित भाकपा माले कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए न्यायिक जो है मोर्चा के नेताओं ने यह बातें कही। मंत्री पद की शपथ लेने से पहले सपरिवार रजरप्पा मंदिर पहुंची बेबी देवी, खुशहाल झारखंड की कामना की। बेबी देवी घर से निकलने से पहले उन्होंने दिवंगत मंत्री जगरनाथ महतो का आशीर्वाद लिया। इसके अलावा वह रजरप्पा मंदिर पहुंची, जहां उन्होंने मां छिन्नमस्तिका की पूजा अर्चना की और खुशहाल झारखंड की कामना की। उन्होंने फेसबुक पर लिखा पोस्ट किया कि गुरु पूर्णिमा के शुभ दिन पर सपरिवार एक हाजिरी जगत जननी मां छिन्नमस्तिका जी के चौखट पर। इसके बाद रांची राजभवन पहुंची और मंत्री पद की शपथ ली। जमुआ के पूर्व विधायक चंद्रिका महता और जिला परिषद साजिदा खातून होंगी कांग्रेस में शामिल। झारखंड की राजनीतिक उठापटक के बीच एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। दरअसल गिरिडीह के जमुआ से विधायक रहे चंद्रिका महता आज कांग्रेस में शामिल होने जा रहे हैं। इसके साथ ही बिरनी प्रखंड से वर्तमान जिला परिषद साजिदा खातून भी कांग्रेस में शामिल होंगी। आपको बता दें कि झारखंड कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर की मौजूदगी में हजारों की संख्या में कांग्रेस के कार्यकर्ता के रूप में शपथ लेंगे।
पलामू के हरिहरगंज में अवैध शराब निर्माण स्थल पर पुलिस का छापा, एक गिरफ्तार। पलामू जिले के अंतर्गत हरिहरगंज थाना क्षेत्र के पिरोजी गांव में अवैध अंग्रेजी शराब बनाने के कारोबार का पुलिस ने उद्भेदन किया है। पुलिस निरीक्षक सह थाना प्रभारी सुदामा कुमार दास के नेतृत्व में पुलिस ने पिरोजी गांव स्थित एक ईंट करकट के मकान में छापेमारी कर सत्तर कार्टून में अवैध देसी शराब, नौ गैलन में 360 litre spirit, bottling punching machine, plastic का खाली बोतल, ढक्कन, 50 सीट स्टिकर, शराब पैक करने वाला 300 गत्ता समेत एक बाइक को बरामद किया गया है। साथ ही मौके से शहर के वैद्य बिगहा निवासी रमन पासवान का पुत्र मुकेश कुमार को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। इस संबंध में थाना प्रभारी ने बताया कि अवैध शराब निर्माण तथा बिक्री करने वालों के खिलाफ कार्रवाई तेज की जाएगी। रांची के डामरू भवन में लगी आग, समय रहते आग पर पाया गया काबू, किसी के हताहत होने की सूचना नहीं। झारखंड की राजधानी रांची के हरमू इलाके में गाड़ी खाना के पास डामरू भवन में आग लग गई। बताया जा रहा है कि आग शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी। आग सबसे ऊपर के तल्ले में लगी। इसी तल्ले में दामरू फर्नीचर के बिल्डिंग के सबसे ऊपरी तल्ले में लगी। आग लगने के बाद बिल्डिंग के ज्यादातर लोग बाहर की तरफ भागे और इसकी सूचना अग्निशमन विभाग को दी गई। सूचना के बाद अग्निशमन विभाग की गाड़ी मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाने की कोशिश की गई। बताया जा रहा है कि आग पर पूरी तरह से काबू पा लिया गया है। संभावना जताई जा रही कि आग शॉर्ट सर्किट होने की वजह से बिल्डिंग में लगी होगी। एमपी झारखंड समेत पांच राज्यों के अध्यक्ष बदलेगी भाजपा। पंजाब प्रेसिडेंट अश्वनी शर्मा का इस्तीफा, नड्डा की टीम में भी नए चेहरे शामिल होंगे। 2024 लोकसभा और कुछ राज्यों में विधानसभा चुनाव की तैयारियों के बीच संगठन स्तर पर भाजपा बड़े बदलाव कर सकती है। सूत्रों के मुताबिक पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा मध्य प्रदेश, झारखंड, पंजाब, तेलंगाना और केरल में नए प्रदेश अध्यक्ष की घोषणा कर सकते हैं। बदलाव की खबरों के बीच पंजाब के प्रदेश भाजपा अध्यक्ष अश्वनी शर्मा ने सोमवार को इस्तीफा दे दिया। हालांकि अभी तक इसकी औपचारिक घोषणा नहीं हुई है। रिपोर्ट्स के मुताबिक सुनील जाखड़ को पंजाब भाजपा की कमान सौंपी जा सकती है। जाखड़ कांग्रेस से भाजपा में आए हैं। धूम्रपान व तंबाकू मुक्त घोषित होगा श्रावणी मेला, लोगों को किया जाएगा इससे होने वाले नुकसान के बारे में जागरूक। स्वास्थ्य विभाग ने श्रावणी मेला को धूम्रपान एवं तंबाकू मुक्त घोषित करने का निर्णय लिया है। राज्य के स्वास्थ्य निदेशक प्रमुख डॉक्टर बीके सिंह ने इसे लेकर देवघर, दुमका, रांची एवं खूंटी के उपायुक्तों को आदेश दिया है। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार आम जनमानस में तंबाकू के दुष्परिणामों के प्रति जागरूकता लाने एवं सिगरेट और अन्य तंबाकू उत्पाद अधिनियम 2003 के प्रभावकारी अनुपालन हेतु कृत संकल्पित है। इस कानून की धारा चार के अंतर्गत सार्वजनिक स्थानों पर धूम्रपान प्रतिबंध है। श्रावणी मेला क्षेत्र सार्वजनिक स्थान की परिभाषा के दायरे में आते हैं, इसलिए चार जुलाई से दो चरणों में आयोजित होने वाले श्रावणी मेला, पहला चरण चार जुलाई से सत्रह जुलाई तथा दूसरा चरण सत्रह अगस्त से इकतीस अगस्त तक को हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी धूम्रपान एवं तंबाकू मुक्त क्षेत्र घोषित किया जाए।
चंद्रचूड़ प्रसाद सिंह बने मिथिलेश ठाकुर के विशेष कार्य पदाधिकारी। चंद्रचूड़ प्रसाद सिंह को झारखंड सरकार के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर का विशेष कार्य पदाधिकारी ओएसडी बनाया गया है। इससे पहले वे ग्रामीण कार्य विभाग गढ़वा में सहायक अभियंता के पद पर कार्यरत थे। उनकी सेवा वापस लेते हुए मंत्री के विशेष कार्य पदाधिकारी के रूप में नियुक्ति की गई है। चंद्रचूड़ प्रसाद योग्य एवं जो है कर्तव्यनिष्ठ पदाधिकारी के रूप में जाने जाते हैं। उनकी बेहतर कार्यशैली को देखते हुए उन्हें ओएसडी बनाया गया है। इसे लेकर अधिसूचना जारी कर दी गई है। फाइलेरिया उन्मूलन के लिए 10 अगस्त से चलेगा मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन कार्यक्रम। इन नौ जिलों में चलेगा अभियान। झारखंड सरकार लिम्फेटिक फाइलेरिया के उन्मूलन को लेकर प्रतिबद्ध है। राज्य सरकार द्वारा 10 अगस्त से 25 अगस्त तक झारखंड के नौ फाइलेरिया प्रभावित जिलों हजारीबाग, चतरा, पलामू, लातेहार, दुमका, गोड्डा, सरायकेला, जामताड़ा और पश्चिमी सिंहभूम में फाइलेरिया रोग उन्मूलन कार्यक्रम के तहत मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन कार्यक्रम शुरू किया जा रहा है। इस कार्यक्रम के सफल जो है क्रियान्वयन के लिए सोमवार को स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग के राज्य कार्यक्रम पदाधिकारी डॉक्टर वीरेंद्र कुमार की अध्यक्षता में इन नौ जिलों के पदाधिकारियों को प्रशिक्षित किया गया। बिजली समस्या को लेकर झापा ने दिया धरना, एनोस एक्का बोले, क्षेत्र की समस्या पर किसी ने नहीं लिया सूद। झारखंड पार्टी द्वारा सिमडेगा जिले में बिजली समस्याओं को लेकर पावर हाउस सिमडेगा के समीप एक दिवसीय धरना देकर प्रदर्शन किया गया। इस मौके पर झारखंड पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष पूर्व मंत्री एनोस एक्का ने कहा कि सिमडेगा जिले में बिजली विभाग की लापरवाही की वजह से लोगों के सामने विकट समस्या उत्पन्न हो गई है और लोग पूरी तरह से परेशान हैं। जिले के अंदर अनावश्यक बिजली बिल, एक घर में दो कनेक्शन का बिल और कहीं कहीं पर बिजली की आंख मिचौली और ट्रांसफार्मर जलने की समस्या आ रही है, लेकिन अब तक विभाग उसे गंभीरता से नहीं ले रहा है। इसलिए अब वक्त आ गया है कि झारखंड पार्टी विभाग के खिलाफ उलगुलान करे।